Hi friends, good morning and welcome to ixamBee। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं IDBI bank का रिक्रूटमेंट जो आज सुबह सुबह आउट हुआ है। देखो, ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं है, ये है IDBI का जो PGDBF programme है उस प्रोग्राम का नोटिफिकेशन है, राइट। तो चलो समझते हैं कि इसमें आपके लिए हमारे लिए क्या है। देखो, इसमें होता क्या है, सबसे पहले ना इस प्रोग्राम के बारे में समझते हैं। What is this program about. ये जो प्रोग्राम है IDBI bank का, ये एक टाई अप प्रोग्राम है with Manipal global education service private limited. तो इसमें होगा क्या, इसमें आपको एक साल के लिए post graduate diploma in banking and finance करवाया जाएगा, जो जिसमें क्या होता है, छः मंथ का क्लासरूम होता है, दो मंथ का इंटर्नशिप होता है एंड चार मंथ का ओजेटी होता है, on job training at IDBI banks offices, right. तो इसके बाद आपको एज एन Assistant Manager वो ले लेते हैं, राइट। तो ये उसी चीज़ के रिगार्डिंग में है। Let's move forward and let us understand कि और क्या है इस नोटिफिकेशन में। ठीक, देखो ये जो बैंक है, अब IDBI bank आपको भी पता है पैन इंडिया में है, तो पैन इंडिया में उन्होंने जोन डिवाइड करके रखा है। साउथ एंड वेस्ट जोन में कौन से स्टेट्स है, ये सारा चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो। इवन नोटिफिकेशन को आप हमारे डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक साल का PGDBF course है। सबसे इंपॉर्टेंट बात आता है अब कि कितना सीट है। देखो, total number of vacancy is 600। जो एज लिमिट है वो 20 से 25 तारीख तक का है। अनरिजर्व के लिए 243, एससी के लिए 90, एसटी के लिए 45, ईडब्ल्यूएस के लिए 60 एंड सो ऑन। ये सारा चीज़ आप देख सकते हो। ओके, एक चीज़ मैं आपको ऊपर फिर से लेके जाना चाहता हूँ, एक चीज़ आपको मैं फिर से दिखा दूँ जो इंपॉर्टेंट डेट है, क्योंकि डेट हमें कभी भी नहीं भूलना चाहिए। जो लास्ट डेट है वो है 30/9, मतलब आपको महज 15 दिन का ही समय इसमें मिला है, ठीक है। कितने दिन का मिला है? 15 डेज का। तो बढ़ते हैं आगे और अब हम देखते हैं कि और क्या-क्या है इस नोटिफिकेशन में। अब क्योंकि देखो ये PGDBF है, मतलब आपको एक पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री कराएगा, ठीक है। तो इसका मतलब आपको कुछ तो मांगेगा ना। आपके जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होंगे उसका जो कट ऑफ डेट होगा वो 31 अगस्त 2023 होगा। मतलब इससे पहले आपके पास ग्रेजुएशन रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में candidate should be graduate from any discipline, कोई भी ग्रेजुएशन इसमें चलेगा, लेकिन जो कट ऑफ डेट मैंने बताया वो कट ऑफ डेट ऊपर आप, आ, जो लिखा हुआ है 31 अगस्त, उससे पहले आपका ग्रेजुएट होना इंपॉर्टेंट है। Okay, age as of August 31 2023, 20 years to 25 years, ठीक। तो मतलब आप अगर फ्रेश ग्रेजुएट हो तो आपका उम्र कहीं ना कहीं बिटवीन 20 21 या 21 टू 22 है, तो ऑब्वियसली you can apply. लेकिन आप इसी साल अगर पास कर रहे हो तो आपको ये इंश्योर करना है कि 31 अगस्त से पहले आपका क्राइटेरिया जो है वो मेट होना चाहिए।
ठीक है, तो ये रहा। अब देखो how to apply and all, ये सारा चीज़ आपको अच्छे से पता रहेगा, इस पर हम डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट पे डिस्कस, डिस्कस करेंगे, वो है बॉन्ड पे। ठीक, देखो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में भी यहाँ पे, अ, उन्होंने बताया एज के बारे, एज टेंथ एंड ट्वेल्थ और बर्थ सर्टिफिकेट से लिया जाएगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में उन्होंने बताया। So just go through the document, you will have everything all about. अगर एक्सपीरियंस है, मान के चलो आपको अगर एक्सपीरियंस है तो वो सारा चीज़ आप सबमिट कर सकते हो। यहाँ पे क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको देना होगा ये सारा लिखा हुआ है, date of joining, salary, uh, slip and all, ये सब आपको देना है, राइट। तो अब बात करते हैं सबसे important aspect, that is selection process की। देखो यहाँ पे logical reasoning, data analysis and interpretation, जिसको हम लेमैन लैंग्वेज में रीजनिंग बोलते हैं, इसका 60 क्वेश्चन आएगा, 60 मार्क्स। ठीक है, English 40 question 40 marks, quants 40 question 40 marks, general, uh, economy banking and awareness, मतलब सीधा सीधा बात ये जनरल अवेयरनेस होता है जी, जिसमें करंट अफेयर की क्वेश्चन होंगे, थोड़ा सा स्टैटिक बैंकिंग भी पूछेंगे वो लोग, थोड़ा सा स्टैटिक फाइनेंस के बारे में भी पूछेंगे and so on. 60 question 60 marks. तो देखो रीजनिंग एंड जीए को सबसे ज़्यादा वेटेज है एंड इसी प्रकार से आपको इसका प्रिपरेशन करना है। अब पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर, इसमें 1/4 का क्या है, पेनल्टी है रॉन्ग आंसर, राइट। तो अब फिर आगे बढ़ेंगे और देखेंगे और क्या-क्या है इस नोटिफिकेशन में जिसे आपको ध्यान देना है। देखो अब आगे हम बात करेंगे प्रोग्राम फीस की। अब क्योंकि देखो ये एक, आ, पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा आपको देगा, तो ऑब्वियस सी बात है ऐसे इस केसेस में फीस होती हैं, right. So the fees would be 3 lakh rupees. Obviously इसमें लोन फैसिलिटी भी लिया जा सकता है depending on many different factors, वो हम डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन हम फीस के बारे में बात करेंगे। 3 लाख रुपए है फीस, ठीक है, which includes course fee, lodging, boarding and other fees etcetera. सारा चीज़ मिला के क्या है, 3 लाख रुपए आपको पे करना है। हाँ, आपके पास नहीं है या आपको बैंक फाइनेंस कराना है तो वो पॉसिबिलिटी है, ठीक है, IDBI bank ही वो फेलिशिएट करवाएगा। तो देखो यहाँ पे IDBI bank एकदम क्लियरली लिख दिया है। अच्छा, करियर प्रोस्पेक्ट्स एंड एम्यूलमेंट्स के बारे में, जो स्टाइपेंड है ट्रेनिंग पीरियड में आपको 5,000 रुपये पर मंथ मिलता रहेगा। So you don't have to worry about your pocket money, आपको पॉकेट मनी आपकी बैंक ही देगी। उसके बाद इंटर्नशिप पीरियड में जो 2 महीना इंटर्नशिप रहेगा उसमें 15,000 रुपये पर मंथ आपको बैंक पे करेगा। And once it is done, once the entire process of training internship is done and you are acquired in IDBI bank, तो आपको Junior assistant manager grade O में सिलेक्ट किया जाएगा, जिसका सैलरी रेंज है 6.14 लाख टू 6.50 लाख, मतलब which is again a good salary. ठीक, अब देखो एक इंपॉर्टेंट है सर्विस बॉन्ड। अब क्योंकि आपको यहाँ पे पढ़ाया जाएगा, हाँ ऑल्दो आप फीस पे करोगे, लेकिन 3 लाख के अगेंस्ट में एक डिग्री आपको पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा, उसके बाद हॉस्टल फीस वगैरह भी इंक्लूड रहेगा, आपको स्टाइपेंड भी मिलेगा, तो ऑब्वियस सी बात है बॉन्ड तो होना ही है। तो बॉन्ड यहाँ पे 2 लाख प्लस टैक्सेस का बॉन्ड होगा और मिनिमम पीरियड होगा 3 साल का, 3 इयर्स एंड 2 लाख प्लस। तो ये आपको ध्यान देना है, राइट। तो this was all about in the notification. जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो मैंने डिस्कस किए हैं। If you have any doubts please do let me know in the comment section, we would be happy to help, right. So thank you and all the best.